क्या बात है यार इस वक्त तो मुझे यहां ले आए एही मैंने कहा था ना वो लड़की कुछी देर में अंदर से बाहर आने वाली है उसका नमर मिल गया तो समझ लो लाइफ सेट होगे अपने अब बहुत पैसे वाली है अगर वह मिल कहीं तो तो फिफ्टी फिफ्टी अग्जस कलेंगे यह क्या पकवास कर रहे है वह कुछ भी नहीं जानता मुझे अभी के अभी चाहिए पैसे लेने के लिए मैं हाँ गारी कि मेरी गारी में बैटरी का प्रेबलम है मैं एक बार कार के दर्वाजे को खोलने के लिए ट्राइब करूं या शॉर वाव लगता है आपके हाथों में चादू है अरे हाँ मेरा दोस्तों बच्पन से ही बहुत उशार है दरसल मुझे जूबली हिल्स जाना था लेकिन वो अप मुझे अपने साथ ले चलना चाहते ह प्लीज अब तुम तुम्हें फोन कर देंगा ठीक है ओके मेरा दमर है यह चिकन गुणिया यहां क्या कर रहा है अरे भाई तुम यहां क्या कर रहे हो वो क्या है उस दिन रात को कार में एक लड़की मिली थी फुल धमाल लड़की थी उसके साथ वाइश टार होटल में क्य यही मुझे उसकार में जबर्दस्ती ले गया मैं मुझे तो लगा था कि यह कार इसी की है वह तुम्हारी नहीं थी चल अंदर जा उसके बाद मैं उस लड़की के साथ एक कमरे में गया वो भी एक फुल प्रूफ रूम में फिर वो लड़की धीरे धीरे मेरे करीब आने ल उसके बाद मेरे हाथों को रसी से बांदिया यह क्यों रहे तेरे अंदर यह मया जाल भी है क्या आप मुझे गलत समझ रहे है मैडम मैं बहुत ही सीदा सब्साइब अरे ऐसे चुप क्यों हो गया बताना उसके बाद क्या हुआ रोड से लड़कियों को पिक अप करता है मैं सच कह रहा हूं मैंने कुछ भी नहीं किया तुमने कुछ नहीं किया ना मैडम कमिश्णर सहाब आए हैं वो कहां पर है सर वंदर है सर चलो सर हाली में इसी इलाके में पांच मर्डर और छे रेप हुए हैं तो पब्लिक पूछ रही है कि इसके लिए आप और आपका डिपार्टमेंट क्या कर रहा है सुनिये हम एक मेहने में उस अफराधी को पकड़ लेंगे अगर हमसे यह नहीं होता तो हम सीनियर से बात करेंगे और यह केस स्पेशल स्कॉट को सोब देंगे वो मर्डरर या रेपिस्ट जरूर यही हो सकता है आज से तुम दोनों अपना सारा काम छोड़ कर इसे फॉलो करो और इसकी सारी एक्टिविटी को क्यामरा से शूट करो वो किसले सर पहले जितना बोला उतना करो भाई तुम्हारे साथ इतना कुछ हो गया और तुमने यह क्या है अरे समाल के समाल के क्या करो नहीं जल्दी में हो क्या जो लोग जाना चाहते हैं वो नहीं जा रहे तुम क्यू जा रहे हो चलो आजाओ जल्दी से बता दीजिए क्या लिखा कि यह जरूरत है मैं तो चहरा देचे खुंडली बता देता हूं तुम्हारे चहरे पर लिखा है बहुत जल्द टाइम बदलने वाला है अगर तुम हजार उपए दोगे तो मेरा काम तुम्हारा काम बन जाएगा और किसे बदल जाएगी तो शनी भी कुछ नहीं बिगार सकता सच के रहे हो अरे जूट नहीं बहुता निकल यासे मिदर आईए मैंने इतना गिरा हुए इंसान अपनी धाइप में कभी नहीं देखा ए तुछे शूट क्यूं कर रहा है बंद कर यह खिलोना आपका है हाँ बहिया तो ले लीजे बैंजी भाई वीकिंड के कोई प्लान है क्या अरे प्लान बनाने के लिए जेब में पैसे भी तो होने चाह मैडम यह ड्रस खरीद लें क्या ओके जान बचाने के लिए पुतले का सहरा लेना पड़ता है यह क्या हो गया ठीच यह इस सित मैं यही खतम कर दूंगी देखिए इसने पहली एक लीडीज को मारा है इस पर इंजाम है इसलिए मैडम हमें इसे रंगे हाथों पकड़ना होगा तब ही केस स्ट्रॉंग बनेगा अगर वो डिस्टर्ब हो गया तो सारी महार बेकार हो जाएगी तो मुझे पुल्टी आती है अगर तुमें देखना है तो तुम देखो अरे यह पुतला है के मुसीबत वाफ रे कहां फास गया था मैडम गाड़ी को थोड़ा उसके और नस्दिक ले जाएए हाँ लेट प्लेज विद प्लेजर मैडम हमारी रिकॉर्डिंग को पूरा करने के लिए और अज भी आ गई यह पीछे क्या है अम बेटकर में मेरी कपड़े की दुकान है अकसर मुझे आर्डर्स मिलते रहते हैं तो मैं उन्हें कार से डिलेवरी करके पहुंचाता हूँ आप बिजनेस्मेन हो क्या ने ने यह काम मैंने अभी अभी शुरू किया है मैं आपको कहां पर छोड़ दूँ जहां ले जाना चाहते हूं वहां ले चलो मैं को समझा नहीं है क्या कर रहा होगा वह कुछ और कर रहे होंगे यार तो बस अब काम कर रहे हैं इस बार तो सही फसा है मैडम वह वहां खुश हो रहा हम यहां पर खुश हो रहे हैं तो अब तक जितने भी अपरात कि उसके सारे सबूत हमारे पास मौजूद है क्या हुआ मेरी पैंड कैसे फटी यह बात वो नहीं जानते जरा बता दीजिए हां क्या चल रहे हैं चल कभूल कर मैडम डंडा बरसाने से पले नोनों शूट क्या किया तो मैडम हमने बहुत होश्यारी से पूरा वीडियो बनाया है मैं और मेरी लेडी कॉंस्टेबल मिलकर एक साइकलाजी टेस्ट कर रहे हैं तुम में अकल नहीं है क्या इसके साथ वल्गर भी हैप करूँ पहले इसके हाथ खोलो फिर यह बताएगा मैंडम यह बताएगा नहीं यह शरीफ है इसने किसी करेप नहीं किया नहीं किया आपको कैसे पता तुमने जो सीडी बनाई यही यही है मैम चलो सीडी लगाओ दीजी मुझे आगे दिखे अने तुम्हे किस पेपन इसमें रखा मैडम मैं जाती हूँ तुमने देखा ना इसने ऐसा ऐसा कुछ नहीं किया मेरे पीट फीचे तुम लोग मेरी गलब फिम मना रहते तुम लोगों पर अब क्या कहना है मुझे तो लगता है तुम्हारी सोच ही गंदी है इसलिए कैमरा लेके यह सब शूट कर रहे थे तुम हम लोगों से बहुत बड़ी गलती हो गई हमारी आखे गलत देख सकती है बट कैमरा कभी गलत नहीं दिखाता तुम्हारा शूट किया हर सीन देखने के बाद पता चलता है कि आदमी बिल्कुल शरीफ है ओ माइग गॉड मिस्टर आली आइं वेरी सॉरी तुम्हारे जैसे अच्छे इंसान के साथ हम लोगों ने बहुत गलत किया आइं वेरी सॉरी तुम्हारे इस केस से कोई लेना देना नहीं है आप से तो है मेरा मतलब आप जैसे अच्छे इंसान के साथ अगर दोस्ती बनी रहे तो बढ़िया है घर का सारा काम करूंगा आपकी सेवा करता हूंगा मेरा मतलब जाडू पोचा करके अपना पेट पाल लूँगा हुआ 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 हुआ